हाय फ्रेंड्स, तो आज महाराष्ट्र का फेमस Pavbhaji, तो चले शुरू करते हैं Pavbhaji. वीडियो को लास्ट तक देखें, अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें।
तो दोस्तों सबसे पहले कुछ सब्जी काट लेना है जो डालना है आपके पास, प्याज, लहसुन और हरा मिर्ची, ठीक है, काट के रखा हो टमाटर। तो सबसे पहले प्रेशर कुकर को गर्म करें और उसमें थोड़ा सा सफ़ेद तेल डालें और साथ में एक चम्मच बटर। उसके बाद इसमें डाल देंगे बारीक काटा हुआ लहसुन। लहसुन को थोड़ा सा अच्छे से फ्राई कर लेंगे पहले और उसके बाद डाल देंगे इसमें प्याज। तो प्याज को भी डाल देंगे, प्याज को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे हम। बहुत ज़्यादा लाल करके फ्राई करने की ज़रूरत नहीं, बस थोड़ा फ्राई करना है, ठीक है। उसके बाद ऐड कर देंगे इसमें हरा मिर्ची और डाल देंगे। डालने के बाद अच्छे से इसको भी चला के फ्राई कर लेंगे। तो देख सकते हैं पूरा फ्राई नहीं करना है, ठीक है ना, इतना ही फ्राई है। साथ में नमक, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर डाल देंगे, थोड़ा जीरा पाउडर और थोड़ा धनिया पाउडर। That's all. घर में रखा हुआ INGREDIENTS जो है आपका अवेलेबल इसी में बन जाता है, ठीक है ना। तो मसाला को थोड़ा सा पका लेना है और अच्छे से मिक्स करके हम इसको पका लेंगे। तो डाल देंगे इसमें आलू। आलू को बस इस तरह से काट के रखा हो और गाजर यहाँ पे जब बारीक हो मोटा हो कैसे भी काटे, सीटी मारने के बाद सब गल जाएगा, ठीक है ना। प्याज, सॉरी इसमें फूलगोभी, शिमला मिर्च डाल दिया और डाल देंगे थोड़ा सा बिंन्स। तो हमने वैरायटी सब्जी यूज़ किया है यहाँ पे, आपके पास जो ये अवेलेबल होगा आप उसको डाल के अच्छे से इसको थोड़ा सा चलाते हुए पका लीजिए। तो थोड़ा इसको चला लीजिए, अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो इसमें डाल देंगे हमारा कटा हुआ जो टमाटर है और साथ में डाल देंगे इसमें हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर थोड़ा सा डाल देना है और इसमें डाल देंगे टमाटर और इसमें आ जाएगा Pavbhaji Masala. Pavbhaji Masala का रेसिपी जो है नीचे INGREDIENTS में नीचे हमने डाल दिया हो। Pavbhaji Masala का जो रेसिपी है तो उसको भी चाहे तो देख सकते हैं। तो देखिए बातों बातों में थोड़ा मटर डालना भूल गया, थोड़ा मटर है इसमें मटर भी डाल देंगे थोड़ा।
तो मटर डालने के बाद इसको भी मिक्स कर लेंगे और इसमें डाल देंगे पानी। पानी अपना हिसाब से ले लीजिए, जैसे गाढ़ा या पतला चाहिए उस हिसाब से। बाद में भी पानी डाल सकते हैं। तो देखिए हमने बहुत ज़्यादा पानी यहाँ पे यूज़ नहीं किया। तो दो से तीन सीटी इसको लगाएंगे तो क्या होगा, सब्जी पूरा अच्छा से गल जाएगा। ओके, तो सीटी मारा था मैंने इसे। और इसको ठंडा करने के बाद देखिए, वाह, कलर भी कितना बढ़िया आया है, बहुत ही अच्छा है दोस्तों। बहुत ही शॉर्ट टाइम में बहुत ही अच्छा बन जाएगा। और इसको क्या करना है, अच्छे से मैश कर लेंगे। बहुत ही सिंपल है दोस्तों, लाजवाब खुशबू आ रहा है। तो देख सकते हैं, इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैश करने के बाद क्या करना है, अच्छे से इसको थोड़ा सा उबाल लीजिए हल्का सा, ठीक है। हल्का उबालने के बाद इसमें डाल देंगे धनिया की पत्ती और डाल देंगे इसमें बटर। बस आपका Pavbhaji तैयार है, भाजी बिल्कुल रेडी है। ओके, इसको कम या ज़्यादा पानी या आपको जिस हिसाब से चाहिए पतला या मोटा उस हिसाब से ले लीजिए। पाव ले लीजिए। पाव को क्या करना, बहुत सिंपल इसका तो, चाहे एक एक पीस हो या दो पीस करके हो या पूरा को थोड़ा सा बटर लगा के फ्राई करना है। तो दोस्तों रेसिपी अच्छा लगने से ज़रूर लाइक करें और मेरे चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करें। ऐसे नए नए रेसिपी पाने के लिए मेरे साथ बने रहे। आप क्या करना है, तवा को गर्म करें, इसमें डाल दें बटर। बटर डाल के पाव को अच्छे से सेक ले दोनों साइड, ठीक है ना। एकदम एकदम बहुत ही मज़ेदार दोस्तों, एकदम परफेक्ट टेस्ट आएगा इसमें, तो मज़े से खा सकते हैं। तो इसको निकाल लीजिए, देखिए हो गया। तो ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके मेरे साथ बने रहे। जैसे मैं नया कोई रेसिपी डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन आए, तो बने रहे मेरे साथ ऐसे नए नए रेसिपी पाने के लिए। अब क्या करना है, देखिए पूरा गर्म है और इसमें डाल देना है भाजी। तो भाजी में क्या करना है, थोड़ा सा धनिया पत्ता और आएगा थोड़ा सा मैं Lemon का जूस यूज़ कर रहा हूँ, वाह, और थोड़ा सा बटर एकदम तैयार है। तो देख सकते हो दोस्तों कलर भी बहुत ही बढ़िया है, लाजवाब। तो thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।